हालो दोस्तों स्वागत है एक और नए वीडियो में जिसके माध्यम से हम जानेंगे कि IPPV अपने सभी पोस्टमेन या GDS क्रमचारी को माइक्रोएटियम एप को चलाने के रिए कितना कमिशन देता है या कह सकते हैं कि कैसे हम माइक्रोएटियम एप में इंसेंट्यू कमिशन चेक करेंगे सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को देखिए पहले हम अपना माइक्रोएटियम अपलिकेशन को ओपन करेंगे देखिए यहाँ पर open करने के लिए आपको user id और password पता रहना चाहिए तो हम अपना user id और password यहाँ पर put up करेंगे next हम downside जो login का option दिया हुआ है उस पर हम click करेंगे next है terms and condition downside दिया हुआ है I agree with the terms and condition के आगे जो box है उस पर हम tick कर देंगे देखिए आपके microtium application का home screen open हो गया next हम जो corner में three state line दिया हुआ है उस पर हम click करेंगे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है agent commission तो हम agent commission वाले option पर click करेंगे देखिए यहाँ पर upside में दिया हुआ है weave incentive details next जो इंदिया post के post में नया GDS करमचारी है उनका नाम दिया हुआ है और उनका agent ID दिया हुआ है next दिया हुआ है month and year किस महिने का बता रहा है September महिने का और किस year का बता रहा है 2021 और आप दिया हुआ है incentive occur till date मतलब कि अभी तक zero देखा रहा है मतलब इस महिने का भी first तारीक को चेक कर रहा है इसलिए भी zero देखा रहा है लेकिन यही से इसलिए आप अपने माइक्रो एटियम से अपना incentive commission चेक कर सकते हैं देखिए माइक्रो एटियम में अगर ये EPS बोले तो अधार enabled payment system के माध्यम से किसी का other bank से पैसा निकालेंगे तब आपको एक 1000 रुपे पे 75 पैसे का commission मिलेगा और अधार enrollment करेंगे तो उसमें भी कुछ commission मिलता है और देखिए अगर आप India post का कोई कारेंगे जैसे की IPPV में खाता खोलना है IPPV के account से पैसा transfer करना या फिर किसी के IPPV account में पैसा जमा करना या निकासी करना इसका कोई charge आपको नहीं मिलेगा नेक्स्ट जो भी यहाँ पर incentive commission होगा वह आपके हर मन्त के last में जब आपका salary आएगा उस समय आपके account में आपका जो incentive commission है send कर दिया जाएगा IPPV के माध्यम से उमीद करता हूँ आपको ही video बहुत अच्छा लगा होगा at last thanks for watching this video